नमस्कार दोस्तों, supreme court ने हाल ही के अंदर एक महत्वपूर्ण निर्णय के अंदर निचली अदालतों को निर्देशित किया कि वो Judgement और ऑर्डर कैसे लिखें। Supreme court ने निचली अदालतों को यह निर्देशित किया कि वो अपने Judgement या ऑर्डर को बिल्कुल आसान भाषा में लिखें, जिससे एक लॉयर के साथ साथ एक लेमैन के लिए भी उन Judgement को समझना आसान हो जाए। Supreme court ने यह महत्वपूर्ण टिप्पणी करते हुए बोला कि अगर लैंग्वेज मुश्किल होगी और वो Judgement इनकॉम्प्रिहेंसिबल होगी, समझने में मुश्किल होगी, तो उससे जुडिशियल प्रोसेस के अंदर कॉमन मैन का, लेमैन का विश्वास भी कम होता है। आज हम इस वीडियो के अंदर उसी महत्वपूर्ण Judgement और ऑर्डर के बारे में बात करेंगे। मैं हूं आपका host Ashish, welcome to Doon Law Mentor. चलिए बिना देरी किए आज के इस वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों, केस का नाम है State Bank of India versus Ajay Kumar Sood 2022 Supreme Court, और यह महत्वपूर्ण निर्णय जस्टिस डी वाई चंद्रचूड़ और ए एस बोपन्ना जस्टिस की पीठ ने सुनाया है। और इस केस के अंदर हिमाचल प्रदेश हाई कोर्ट की एक Judgement के साथ Supreme Court डील कर रही थी और जो Judgement बिल्कुल इनकॉम्प्रिहेंसिबल थी, इसीलिए इस केस के अंदर Supreme Court ने निचली अदालतों के लिए ये दिशा निर्देश और ऑब्जर्वेशंस दी हैं। चलिए इनको एक एक करके एक बार देख लेते हैं कि Supreme Court ने क्या महत्वपूर्ण टिप्पणियां की हैं और इसके साथ साथ Supreme Court ने क्या दिशा निर्देश दिए हैं निचली अदालतों के। दोस्तों, Supreme Court ने महत्वपूर्ण टिप्पणी करते हुए बोला कि judgment writing is a critical instrument in fostering the rule of law and for curbing the rule by law. मतलब यह है कि जो Judgement writing है वो एक महत्वपूर्ण साधन है हमारे जुडिशियल प्रोसेस के अंदर कानून का राज स्थापित करने के लिए और कानून के द्वारा राज को रोकने के लिए या उसको कम करने के लिए। इसके साथ साथ कोर्ट ने यह बोला कि जो कॉन्फिडेंस है जुडिशियल प्रोसेस का, उसके अंदर लोगों का विश्वास आपके लिखे हुए वर्ड जो आप Judgement के अंदर लिखते हैं उन पर बनता है। अगर आपने जो अपनी Judgement के अंदर वर्ड लिखे हैं, फ्रेजेस लिखे हैं, वो कॉम्प्रिहेंसिबल नहीं है, उनको समझा नहीं जा सकता, आसान भाषा के अंदर नहीं है और उनका जो रियल मीनिंग है वो शब्दों के मकड़ जाल के अंदर गुम हो गया है, तो उससे कॉमन मैन का विश्वास, एक आम आदमी का विश्वास भी जुडिशियल प्रोसेस में घटता है। कोर्ट ने यह बोला कि जो आप Judgement लिखते हैं, ऑर्डर लिखते हैं, सिर्फ उसको वो इंसान नहीं पढ़ता जिसने लॉ की डिग्री हासिल की हुई है, बल्कि उसके साथ साथ एक नॉर्मल लेमैन भी पढ़ता है, आम नागरिक भी पढ़ता है, और अगर उसे वो Judgement समझ नहीं आएगी तो उसका विश्वास जुडिशियल प्रोसेस में घटे। कोर्ट ने ये निचली अदालतों को निर्देशित किया कि आप अपनी Judgement को बिल्कुल आसान भाषा में और लूसिड लैंग्वेज में लिखिए, लूसिड मतलब स्पष्ट शब्दों में लिखिए, जिससे जो भी उस Judgment को पढ़े, चाहे लॉयर हो, लेमैन हो या कोई भी इंसान हो, वो उस Judgment को बिल्कुल आसानी से समझ सके। कोर्ट ने निचली अदालतों को निर्देशित करते हुए ये बोला कि जब भी आप कोई Judgment लिखें तो उसको प्रॉपर रीजनिंग के साथ लिखें कि क्या रीजन है जिसकी वजह से आप ऐसा ऑर्डर या Judgement दे रहे हैं। और कोर्ट ने ऐसा इसलिए बोला क्योंकि जो जुडिशियल रीजनिंग है वो हमारी सिर्फ Judgement की वजह से ही लोगों के सामने आती है। Supreme Court ने यह भी बोला कि हमें पता है कि जो lower judiciary है वो ओवरबर्डन है, मगर ओवरबर्डन होने का मतलब ये नहीं है कि अपनी Judgment को जल्दी जल्दी लिखने के चक्कर में हम उसको बिल्कुल रीजन से हटा ले, मतलब उसको प्रॉपर रीजनिंग ना दे। तो कोशिश यही होनी चाहिए कि जो भी आप Judgment लिखे, ऑर्डर लिखे, उसके साथ आप प्रॉपर रीजंस भी प्रोवाइड करें। कोर्ट ने ये ऑब्जर्वेशन दी कि जो इनकोहेरेंट Judgment होती हैं, जो Judgment अस्पष्ट शब्दों में लिखी हुई होती हैं, वो हमारे जुडिशियल डिग्निटी के ऊपर सीरियस इंपैक्ट डालती हैं। Supreme Court ने निचली अदालतों को एक टेक्निक भी सिखाई है कि अपनी Judgment और ऑर्डर को कैसे लिखे, और उस टेक्निक का नाम है इराक मेथड, IRAC। Supreme Court ने बोला कि जो ये आई है इसका मतलब है issue of fact and issue of law, R का मतलब है रूल, और ए का मतलब है एप्लीकेबिलिटी एंड सी का मतलब है कंक्लूजन। जब भी, भी आपके सामने कोई केस आता है तो सबसे पहले अपनी Judgement में उस केस के फैक्ट्स के हिसाब से उस केस के अंदर क्या इश्यूज ऑफ फैक्ट हैं और क्या इश्यूज ऑफ लॉ हैं जिनको आपको डिसाइड करना है वो लिखिए। फिर उसके बाद आर आता है, आर का मतलब होता है रूल, मतलब लॉ, कि उन पॉइंट्स पर कौन सा कानून एप्लीकेबल होगा उस कानून के बारे में आप लिखिए। और फिर उसके बाद आता है ए, जिसका मतलब होता है एप्लीकेबिलिटी। अब उस कानून को जो आपके सामने फैक्ट्स एंड सर्कमस्टांसेस उस पर्टिकुलर केस के अंदर आए हैं, जिन issues of facts and law के ऊपर आपको इस लॉ को अप्लाई करना है, उसके ऊपर इस लॉ को अप्लाई कर दीजिए। अप्लाई करते हुए आपको प्रॉपर रीजनिंग भी देनी है कि आप क्यों अप्लाई कर रहे हैं और उस एप्लीकेशन की वजह से आप किस कंक्लूजन पर निकलते हैं। और लास्ट का जो कंपोनेंट है वो है सी, मतलब कंक्लूजन। आप उस रीजनिंग की वजह से इस कंक्लूजन पर निकले हैं, वो कंक्लूजन लिखिए रीजनिंग को एक्सप्लेन करते हुए, और लास्ट में टाटा बाय बाय बोलते हुए बाहर आ जाइए। इस तरीके से आपकी Judgment बहुत अच्छी लिखी जाएगी, कोहेरेंट लिखी जाएगी, इजी टू कॉम्प्रीहेंड हो जाएगी। इसके बाद कोर्ट ने यह बोला कि आज की डेट के अंदर जितने भी कोर्ट के निर्णय होते हैं, फैसले होते हैं, जजमेंट्स होते हैं, उनकी कॉपी ऑनलाइन पोर्टल्स पर या कोर्ट की वेबसाइट पर अपलोड की जाती है। आपको जो भी Judgment या ऑर्डर की कॉपी अपलोड करवानी है, आपको ये इंश्योर करना है कि वो एक्सेसिबल है। एक्सेसिबल इन द सेंस कि जो उसको पढ़ना चाह रहा है वो उसको पढ़ सके। कोर्ट ने ये बोला कि आप अपनी Judgment की कॉपी के अंदर कहीं भी इम्प्रॉपरली प्लेस्ड वाटरमार्क्स ना लगाएं, कि कहीं इधर उधर वाटरमार्क्स लगा देते हैं जिससे वो Judgment पढ़नी थोड़ी सी मुश्किल हो जाती है। और सबसे ज्यादा ऐसी Judgment पढ़ने में किसको मुश्किल आती है, जो विजुअली इंपेयर्ड लोग होते हैं, ब्लाइंड लोग होते हैं, क्योंकि वो लोग ऐसी Judgment को पढ़ने के लिए स्क्रीन रीडर्स की मदद लेते हैं। और जब उस अपलोडेड कॉपी के अंदर कहीं भी इधर उधर वाटरमार्क लगे हुए होते हैं तो वो स्क्रीन रीडर उन वाटरमार्क को भी पढ़ने की कोशिश करता है, जिस वजह से उस Judgment का मतलब पूरा का पूरा बदल जाता है। तो ये कोशिश कीजिए, और कोशिश क्या आपको ये करना ही है कि किसी भी अपलोडेड कॉपी के अंदर जो वाटरमार्क्स हैं वो कहीं इधर उधर नहीं हो, बल्कि ऐसे कोशिश करिए कि वो साइड में हो जिससे किसी भी शब्द के ऊपर उसका असर ना पड़े। इसके बाद कोर्ट ने यह भी निर्देशित किया कि किसी भी Judgment की प्रिंटेड कॉपी के स्कैंड वर्जन को अब अपलोड नहीं किया जाएगा। कोर्ट ने यह बोला कि जब हम स्कैंड वर्जन को अपलोड करते हैं तो उससे बहुत सारी दिक्कतें आ जाती हैं। कोर्ट ने यह बोला कि आपको डिजिटल सिग्नेचर यूज करने हैं, ये नहीं है कि आप पहले Judgment पास कर रहे हैं तो उस पर हार्ड कॉपी के ऊपर आप सिग्नेचर करेंगे फिर वो Judgment की कॉपी अपलोड होगी। नहीं, टेक्नोलॉजी बहुत एडवांस हो गई है, आप डिजिटल सिग्नेचर मेथड को यूज कीजिए। कोर्ट ने यह बोला कि किसी Judgment को पहले प्रिंट करना फिर उसको स्कैन करके अपलोड करना ये फ्यूटाइल एक्सरसाइज है और इसको हमारे लिटिगेशन प्रोसेस से बिल्कुल हटा देना चाहिए। दोस्तों, इस केस के अंदर आपने देखा कि Supreme Court ने लोअर कोर्ट को Judgment लिखना सिखाया है, how to write a good and coherent judgment. अगर आप भी एक judicial officer हैं या आप भी एक judicial officer बनना चाहते हैं तो ये वीडियो आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। आपके मेंस के एग्जाम के अंदर जुडिशियल राइटिंग का एक स्पेशल पेपर होता है, वहां ये आपकी बहुत मदद करेगा। इराक मेथड को भूलिएगा मत, I R A C Iraq method आपकी बहुत मदद करेगा। इसके साथ साथ अगर आप एक law student भी हैं और आपके कोई प्रॉब्लम बेस्ड क्वेश्चंस आते हैं आपके एग्जामिनेशन के अंदर, तो ये फॉर्मूला वहां पर भी बिल्कुल फिट बैठेगा। आपको ये आपके दूसरे स्टूडेंट से, आपके कॉम्पिटिटर से एज प्रोवाइड करेगा, क्योंकि आपने एग्जामिनर को वो दे दिया है जो वो देखना चाह रहा है। और इस Judgment के ऊपर Doon Law Mentor का ये व्यू है कि ये Supreme Court ने बहुत ही बेहतरीन Judgment प्रोवाइड किए, दिशा निर्देश प्रोवाइड किए। अगर Judgment आसान भाषा में नहीं होगी तो उसका क्या फायदा, जो लोग उसे पढ़ रहे हैं वो समझ ही नहीं पाएंगे। वैसे भी इस Judgment के अंदर Supreme Court ने यह भी टिप्पणी की थी कि please don't confuse your reader with the difficult language. Court ने निचली अदालतों को यह भी बोला था कि आप डिफिकल्ट लैंग्वेज यूज करके इनकॉम्प्रिहेंसिबल लैंग्वेज यूज करके जो इंसान उसे पढ़ रहे हैं उनको कंफ्यूज मत कीजिए। इसके साथ साथ इस केस के अंदर supreme court ने जो गाइडलाइन दी है कि डिजिटल सिग्नेचर के साथ कॉपी को अपलोड कर दिया जाएगा, तो ये भी एक बहुत अच्छा स्टेप है। तो दोस्तों इसी के साथ हमारा आज का इंपॉर्टेंट वीडियो खत्म होता है। कमेंट सेक्शन के अंदर अपनी फीडबैक जरूर दीजिएगा। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करके अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिएगा, क्योंकि कुछ सीखेगा इंडिया तभी तो कुछ बनेगा इंडिया। चैनल को अगर अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को ऑन कर दीजिए ताकि चैनल पर आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको फटाफट से मिल जाए। चलिए मिलता हूं आपसे अगले वीडियो में।